हाई आम डेविड एंड यू आप वाचिंग डी डवल भारत विलोग यूटिव चैनल तो भई आज मैं आप लोग को ले चल रहा हूं बग्गा चववन जो उत्राखंड में है और मैं आप लोग को लेकर चलूंगा पॉलिगन से होते हुए क्योंकि उस दिन जब बग्गा च जो 16-17 किलोमेटर रहा पूरा जंगल वाला था तो वहाँ खत्रा है और खत्रा था बट आज मैं बॉलिगन से लेफ्ट की लेफ्ट टर्न लेके आगे गाउं के बीचों बीच होते वे जाऊंगा तो वहाँ का आप लोग को मैं तूर करा रहा हूं तो चलिए इंजोई कीज आज के टूर में मेरे साथ और व्यूवर्स अगर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए बग्गा चवन जो है ये टावर है ना ये वला एरिया इस टावर के आसपास का पूरा एरिया यहां आगे काफी बड़ा दाइरह है इसका यहां से लेकर पूरा जंगल के ऐसे सरकल में है और यहां की खेते की बात करें तो खेती बहुत है बहुत बड़े बड़े खेत लगबग यहां पर भई धान लगबग सूखी चुके हैं चारो तरफ जंगल से घिरावा गाउं है यह अगर पॉलिगंज से भी जाएंगे आप बगग चवण के लिए तो लगबग बीच में 3-4 किलोमेटर का जंगल आता है यह है बगगावाद 54 जो गाउं है वहां का स्टार्टिंग पॉइंट एक रोड नीचे यहां से गाउं के लिए जाती है और एक रोड यहां से उपर गाउं के लिए पूरा चारों तरफ इस तरह से गोल करके घुमा हुआ है इस कॉर्णर गाउं का जो कॉर्णर ना यहां से गुम रहा है यह कच्चा रास्ता जो जा रहा है और यह रास्ता नहीं यह तो सीधे आपका जाएगा सुरे जंगल जो मेला गाट के तरफ कटता है यह रोड तो इस गाउं भई राउंड शेप में बसा हुआ है लेकिन बीच बीच से एक गली कटी हुए है जैसे पहला गली है अब ऐसी गली आई थिक जो पूरे गाउं में कटा हुआ है ताकि एक साइट से एक जंगल की छोड़ से दूसरे जंगल की तरफ एकजिट कर सके बग्गा चवण जो गाउं है बहुत ही ब्यूटिफुल है क्यूंकि चारो तरफ जंगल के बीच में ये गाउं बसा हुआ है बग्गा चवण में पहड़ी और पूर्विय लोग रहते हैं हाँ पर जो 1100 घरे हैं उसमें से आधे पहड़ी आधे पूर्विय लोग यह रूर सीधे नीचे जा रही है एक अंदर दाएं मुड़त है और यह चोरह है और एक यह बाया तो पहले बाया वाला कर लेते हैं इधर वाला यह अभी पहला गली है मेरा कर दो कर दो कि सो एक साइट का एक कॉर्णर बग्गा चाउन का पूरा टूर मैंने कर लिया है पहली गली मेरी पूरे होने वाली है आगे जाकर मिलेगा फ्रंट की तरफ से बग्गा चववन कुछ ऐसा दिखता है हरा भरा बहुत है यहाँ पर आज का पहला बग्गा चववन का टूर मैंने कर लिया क्योंकि पूरा नहीं कर सकता हूँ एक दिन में बहुत बड़ा गाउं है आज का वीडियो कैसा लगा टूर कैसा लगा कमेंट करके सब्रूर बताईए और प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूले बाकी वोल्मी टियो नेक्स वीडियो तब तक के लिखुट बाई और थाइंक यू सो मच